Hello this is watching campus news दोस्तों, दिल्ली विश्वविद्यालय के 2022 और 23 सेशन के अंडर ग्रेजुएट कोर्सेज का आखिर जो है रजिस्ट्रेशन फॉर्म जो है कब तक रिलीज़ किया जाएगा, आज हम ये बताने वाले हैं। साथ में असूल में जो है कुछ नए कोर्सेज भी जो है इस बार ऐड किया जा रहा है तो आज हम इसके ऊपर में भी चर्चा करेंगे। और साथ में जो है एसओएल में एडमिशन को लेकर जो है एलिजिबिलिटी और क्राइटेरिया क्या होता है तो पूरे डिटेल में आज हम इसके ऊपर में भी चर्चा करने वाले हैं। बाकी अगर आप चैनल पर नए हो, चैनल को Subscribe कर लीजिएगा। साथ में बेल आइकन को प्रेस कर कॉल का बटन दबा लीजिएगा ताकि DU SOL से रिलेटेड सारा अपडेट हमारे चैनल पर आपको मिलता रहे। तो दोस्तों, दिल्ली विश्वविद्यालय के स्कूल ऑफ़ लर्निंग में जो है अंडर ग्रेजुएट कोर्सेज में जो भी छात्र एडमिशन लेना चाहते हैं, वो जो है काफ़ी लंबे समय से जो है इंतजार कर रहे हैं और अब जो है ट्वेल्थ क्लास का रिजल्ट भी जो है डिक्लेयर कर दिया गया है। तो वो जो है बार बार कमेंट करके हमसे एक ही सवाल पूछते रहते हैं कि आखिर हमारा रजिस्ट्रेशन फॉर्म जो है कब तक रिलीज़ किया जाएगा। तो दोस्तों, आपका जो है रजिस्ट्रेशन फॉर्म जो है उम्मीद किया जा रहा है कि जुलाई के जो है, जुलाई के बाद जो है यानी कि अगस्त में जो है तक जो है रिलीज़ कर दिया जाएगा। फिर जो है आप एसओएल के ऑफिशियल वेबसाइट जो कि S L dot D U dot A C dot in है, जिस वेबसाइट पर अभी हम मौजूद हैं, तो यहाँ पे जो है लिंक जारी किया जाएगा रजिस्ट्रेशन का और यहाँ पे आके आप जो है अपना रजिस्ट्रेशन फॉर्म जो है फिलअप कर पाओगे। बाकी जो है अभी वेट करें, जब भी एडमिशन से रिलेटेड कोई भी अपडेट होगा या फिर रजिस्ट्रेशन फॉर्म रिलीज़ किया जाएगा तो सबसे पहले हम जो है आपको सूचित करेंगे कि कैसे आपको जो है रजिस्ट्रेशन फॉर्म जो है फिलअप करना है, तो पूरे डिटेल में हम ये बताएंगे। तो हमारे चैनल को Subscribe करके बेल आइकन जरूर दबा लीजिएगा ताकि जब भी एडमिशन स्टार्ट होगा तो सबसे पहले आपको जो है जानकारी मिल जाया करेगा। बाकी अब हम आते हैं कि एसओएल में जो है टोटल कितने कोर्सेज है और इस बार जो है कौन-कौन से नए कोर्सेज जो है ऐड हो रहा है। तो दोस्तों, अभी तक जो है एसओएल में टोटल पाँच कोर्सेज है, जिसमें जो है बीए प्रोग्राम, साथ में BCom programme, BCom honours, BA political science honours और साथ में जो है बीए ऑनर्स इंग्लिश, टोटल पाँच कोर्सेज अभी तक था जिसमें आपको जो है एडमिशन मिलता था। लेकिन इस साल जो है दो और कोर्सेज जो है जोड़ा जा रहा है, जिसमें एक एमबीए है और एक और कोर्सेज को लेकर जो है अभी कंफर्म नहीं हुआ है। तो दो कोर्सेज जो है ये नया आ रहा है, यानी कि टोटल अब जो है सात कोर्सेज में आपको जो है एडमिशन मिलेगा। और ये जो है ट्वेल्थ बेस के मार्क्स के अकॉर्डिंग ही जो है आपको एडमिशन मिलता है, जिसका एलिजिबिलिटी और क्राइटेरिया मैं एक बता देता हूँ। तो दोस्तों, ये जो है अंडर ग्रेजुएट कोर्सेज का जो है एलिजिबिलिटी और क्राइटेरिया है। सबसे पहले तो आपको जो है ट्वेल्थ पास होना है किसी मान्य विश्वविद्यालय से। उसके बाद जो है अगर आपको बीए प्रोग्राम में एडमिशन लेना है और अगर आप जनरल हैं तो आपका जो है मिनिमम जो है ट्वेल्थ में फोर्टी परसेंट मार्क्स होना चाहिए, तभी जो है आप अप्लाई कर सकते हो। अगर आप ओबीसी हैं तो आपके पास में जो है थर्टी सिक्स परसेंट मार्क्स होना चाहिए, तब जो है आप अप्लाई कर सकते हो। अगर आप S C S T P W D candidate हैं तो आपके पास में जो है थर्टी एट परसेंट मार्क्स होना चाहिए, तब जो है आप यहाँ पे बीए प्रोग्राम के लिए अप्लाई कर सकते हो, एलिजिबल हो जाते हो। तो ये जो है आपको ध्यान रखना है। अब जो हम बीकॉम प्रोग्राम का मैं एक बार बता देता हूँ। तो दोस्तों, बीकॉम प्रोग्राम का भी जो है सेम ही है, यानी कि जनरल है तो फोर्टी परसेंट ट्वेल्थ में होना चाहिए। अगर आप जो है ओबीसी हैं तो थर्टी सिक्स परसेंट होना चाहिए। और अगर आप S C S T P W D candidate हैं तो आपके पास में जो है थर्टी एट परसेंट मार्क्स होना चाहिए, फिर जो है या फिर जो है पासिंग मार्क्स होना चाहिए, फिर जो है आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। तो ये जो है आपको ध्यान रखना है, ये जो है बीकॉम प्रोग्राम के लिए है। बाकी अब जो है हम बीकॉम ऑनर्स के जो है पॉलिटिकल साइंस की आपको जो है बता देते हैं। बिली पॉलिटिकल साइंस में जो है एसओएल में एडमिशन लेने के लिए जो है मिनिमम आपका जो है फिफ्टी परसेंट मार्क जो है ट्वेल्थ में होना चाहिए, तब जो है आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। ये जो है जनरल के लिए है। बाकी जो है अगर आप ओबीसी से हैं तो मिनिमम जो है आपका 45 परसेंट मार्क जो है होना चाहिए, तभी जो है आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। और अगर आप जो है एस सी एस टी से हैं तो आपके पास में जो है 47.5 परसेंट मार्क्स होना चाहिए, तब जो है आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। और अगर आप जो है किसी दूसरे स्ट्रीम से आ रहे हो तो पाँच परसेंट आपको जो है ज़्यादा लगेगा। तो ये साथ में जो है अगर आप एस सी एस टी हैं तो आपको जो है पासिंग क्राइटेरिया यानी कि 45 परसेंट मार्क्स के बाद भी जो है आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। और यहाँ पे जो है वोकेशनल स्ट्रीम जो नोट अलाउड है, ये आपको ध्यान रखना है। बाकी जो है बीए ऑनर्स इंग्लिश का मैं आपको बता देता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पे जो है 65 परसेंट मार्क जो है अगर आपका ट्वेल्थ में है तभी जो है आप इंग्लिश ऑनर्स के लिए जो है अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद जो है आपका जो है अगर इंग्लिश स्कोर है तो 75 परसेंट मार्क्स जो है ट्वेल्थ में होना चाहिए इस सब्जेक्ट में। और अगर आपका इंग्लिश इलेक्टिव या फिर फ्लुएंसी है तो आपका जो है 65 परसेंट मार्क्स जो है इसमें होना चाहिए। ये जो है 65 परसेंट टोटल मार्क्स के बाद जो है आपको इस सब्जेक्ट में होना चाहिए, तो ये आपको ध्यान रखना है। उसके बाद जो है अगर आप ओबीसी से हैं तो आपको जो है 58.5 परसेंट मार्क्स होना चाहिए। और अगर आपके पास में जो है इंग्लिश स्कोर है तो आपके पास में जो है 67.5 परसेंट मार्क्स होना चाहिए, या फिर जो है इंग्लिश फ्लुएंसी है या फिर जो है इलेक्टिव है तो आपके पास में जो है 58.5 परसेंट मार्क्स जो है होना चाहिए। ये आपको ध्यान रखना है। ओबीसी के लिए जो है 61.75 परसेंट मार्क्स है। बाकी जो है अगर आप पीडब्ल्यूडी या फिर जो है एस सी एस टी हैं तो आपके पास में जो है 61.75 मार्क्स जो है होना चाहिए। आपको जो है ध्यान रखना है। और ये जो है इलेक्टिव और फ्लुएंसी होगा तभी जो है आपको ये जो है ध्यान रखना है। बाकी और भी कोई सवाल है इससे रिलेटेड तो आप हमें कभी भी जो है कमेंट करके या फिर डायरेक्ट Instagram पे फॉलो करके भी जो है पूछ सकते हो, जिसका लिंक जो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। बाकी अब जो हम बीकॉम ऑनर्स का आपको जो है समझा देता हूँ। तो दोस्तों बीकॉम ऑनर्स में जो है एसओएल में एडमिशन लेने के लिए अगर अगर आप जनरल हैं तो आपका जो है 55 परसेंट ट्वेल्थ में मार्क्स होना चाहिए। और अगर आप जो है किसी दूसरे स्ट्रीम से आ रहे हैं, वोकेशनल स्ट्रीम से आ रहे हैं तो 60 परसेंट मार्क्स होना चाहिए, तभी जो है आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। बाकी अगर आप ओबीसी से हैं तो आपका जो है 49.5 परसेंट मार्क्स होना चाहिए, तभी जो है आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। वोकेशनल स्ट्रीम से अगर आप आ रहे हैं तो 54 परसेंट मार्क्स होना चाहिए, तभी जो है आप यहाँ पे अप्लाई करोगे। ये तो आपको ध्यान रखना है। बाकी अगर आप जो है ओबीसी से आ रहे हो तो 52.5 परसेंट मार्क्स होना चाहिए। अगर आप जो है वोकेशनल स्ट्रीम से आ रहे हो तो 60 परसेंट मार्क्स होना चाहिए। और अगर आप जो है पीडब्ल्यूडी या फिर एस सी एस टी हैं तो आपके पास में जो है पासिंग क्वालिफाइंग मार्क्स जो है होना चाहिए, तभी जो है आप यहाँ पे जो है अप्लाई कर सकते हो। तो हमने जो है अंडर ग्रेजुएट कोर्सेज के सभी टोटल पाँच कोर्सेज जो अभी तक चल रहे हैं उनका जो है एलिजिबिलिटी और क्राइटेरिया जो है आपको बता दिया है। बाकी जो दो नए कोर्सेज जुड़ेंगे उसको लेके जो है अभी कंफर्म नहीं कह सकते हैं कि उसको लेके जो है एलिजिबिलिटी और क्राइटेरिया क्या होगा। मुझे जहाँ तक लगता है कि उसमें भी जो है ट्वेल्थ पास होने के बाद ही जो है आप अप्लाई कर सकते हो, ये जो है आपको ऑप्शन दिया जाएगा। बाकी जो है तब तक वेट करते हैं और जो भी छात्र एमबीए में एडमिशन लेना चाहते हैं वो जो है अभी से तैयारी जो है स्टार्ट कर दें। इसमें एंट्रेंस एग्जाम ना लेके आपको जो है ट्वेल्थ बेस पे ही जो है आपको एडमिशन मिलेगा। बाकी अब हम एलिजिबिलिटी और क्राइटेरिया और कोर्स भी हमने जो है ऑलरेडी बता दिया है। तो आपको जो है अभी वेट करना है, अगस्त में जो है लगभग पंद्रह तारीख तक जो है आपका रजिस्ट्रेशन फॉर्म जो है रिलीज़ कर दिया जाएगा। फिर जो है आप एसओएल के ऑफिशियल वेबसाइट जो कि S O L dot D U dot A C dot in, इस पर आके जो है आप खुद से या फिर जो है साइबर कैफे की मदद से अपना जो है रजिस्ट्रेशन करवा पाओगे। आपको जो है डायरेक्ट रजिस्ट्रेशन करवाना होगा और आप जिस भी कोर्सेज में एडमिशन लेना चाहते हो उसमें का जो है आपको फीस जमा करना होगा। सारा डॉक्यूमेंट जो है आपके पास में अभी से जो है आप तैयार करके रख लें, क्योंकि आपको जो है डायरेक्ट यहाँ पे एसओएल में एडमिशन मिल जाता है। बाकी इससे रिलेटेड और भी कोई सवाल है या फिर कोई कन्फ्यूजन है तो आप हमें कमेंट करके या फिर डायरेक्ट Instagram पे फॉलो करके भी जो है पूछ सकते हो, जिसका लिंक जो है आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। बाकी आज के इस वीडियो में इतना ही, शुक्रिया, धन्यवाद।